हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। मैं आपकी साइंस टीचर श्वेता मैम। बच्चों, क्लास टेंथ का हमारा चैप्टर चल रहा है लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्लेक्शन, जिसमें आज हम स्टडी करने जा रहे हैं पार्ट नाइन। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम स्टडी करेंगे फोकस। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि focus, principal focus, princip focus focus को principal focus भी कहते हैं। क्यों कहते हैं वो मैं आपको बताऊंगी। और ये जो है, ये जैसे हमने पढ़ा था कि स्फेरिकल मिरर के टोटल कितने कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। तो एक बात याद रखिएगा कि ये स्फेरिकल मिरर का कंपोनेंट नहीं है, बल्कि इसको ऑब्टेन किया जाता है, ठीक है, इसको प्राप्त किया जाता है। लाइट किधर से जा रही है, कहाँ से कट कर रहा है, ठीक है, वो हम उस तरीके से मतलब स्केल से हम खींच करके वो निकालते हैं कि अच्छा ये वाला पॉइंट जो है ये हमारा focal point होगा, ठीक है। तो focal point को या फोकस को हमको क्या करना पड़ता है, ऑब्टेंड करना पड़ता है। ये स्फेरिकल मिरर का का कंपोनेंट नहीं है। पिछले वीडियो में हमने देखा था ना कि स्फेरिकल मिरर के बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं, जैसे कि क्या क्या देखा था, एपर्चर ऑफ मिरर देखा था, पोल देखा था, प्रिंसिपल एक्सिस हमने देखा, ठीक है, रेडियस ऑफ कर्वेचर देखा, सेंटर ऑफ कर्वेचर देखा, ठीक है, प्रिंसिपल सेक्शन देखा। ये सब चीज़ें क्या है, ये है हमारे स्फेरिकल मिरर के कंपोनेंट। बट ये focusfocusfocal या principal focus जिसको हम कह रहे हैं, ये इसका कंपोनेंट नहीं है, बल्कि इसको ऑब्टेन करेंगे। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा भी जाता है इसका डेफिनेशन, ठीक है, इसलिए इसको मैं अलग से आपको बता रही हूँ। देखिए, फोकस या principal focus क्या होता है, सबसे पहले इस डायग्राम में समझ लेते हैं। कॉनकेव मिरर ये हमारा है, ओके। अब इस कॉनकेव, ये कॉनकेव मिरर मैंने ले लिया है, यहाँ पर ये ले लिया है मैंने कॉन्वेक्स मिरर। कॉनकेव मिरर क्या होता है, ऐसा मिरर जिसमें कि बाहर के साइड में क्या हो, इसमें बाहर के साइड में किया गया हो इसमें पॉलिश, और अंदर से इसमें क्या होता हो, लाइट का रिफ्लेक्शन होता हो, इसको हम क्या बोलते हैं, कॉनकेव मिरर। ओके, जब कॉनकेव मिरर को मैंने क्या किया है, इस कॉनकेव मिरर को बना लिया, इसके ऑल कंपोनेंट को भी मैं यहाँ पर शो कर दिया गया। उसके बाद क्या देख रहे हैं कि जो जो हमारा ऑब्जेक्ट है, ठीक है ना, सामने ऑब्जेक्ट जो रखा हुआ है, मान लो कि ये मार्कर रखा हुआ है, अब इस मार्कर का है तो क्या ये इमेज है, है ना, मतलब सॉरी ये मिरर है, तो मिरर में क्या बनेगा, इमेज बनेगा। मिरर मतलब क्या, दर्पण। ओके, तो ये एक दर्पण है, दर्पण में क्या बनता है, इमेज बनता है। अब मुझे, मैं चाहती हूँ कि मेरा ये मार्कर जो है ना, इसका मुझे इमेज चाहिए कॉनकेव मिरर में, ठीक है। तो मुझे इस मिरर के जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होगा वहां पर मुझे इस मार्कर को रखना पड़ेगा। तो लाइट का रिफ्लेक्शन किधर होगा, पीछे साइड में तो पेंट किया हुआ है, ठीक है। अब इसका लाइट का रिफ्लेक्शन किधर होगा, हमको कांच के सामने रखना पड़ेगा। आपके घर में जो कांच होता है, जो दर्पण है, आप क्या करते हैं, अपने आप को देखने के लिए कांच के सामने ही खड़े होते हैं, हम कांच के पीछे तो खड़े नहीं होते, पीछे तो पॉलिश किया हुआ है, इसमें भी पीछे पॉलिश किया हुआ है, ठीक है। तो हमने क्या किया, इसके सामने इस मार्कर को रख दिया, ठीक है। अब मुझे इस मार्कर का इमेज देखना है कि इसमें कैसे बनेगा। तो इस मार्कर से देखिए, इसके ऊपर ये कोई ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट तो है नहीं, ये क्या है, नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है। तो ये खुद अपना लाइट तो दे नहीं रहा है जिससे हम इसको देख सकें। इसके ऊपर कहीं से रेज आ रही है और यहाँ से रेज निकल करके इस मिरर पर जाएगा, ठीक है। आप देखो किस तरीके से रिलेशन बना हुआ है, ठीक है। ये देखिए पहले क्या है, जैसे कि लाइट हमने ऑन किया, अब अंधेरे में तो हमको ये मार्कर दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन जब हमने लाइट ऑन किया तो लाइट लाइट जो है वो जाएगा इस मार्कर के ऊपर। अब ये मार्कर से टकरा करके लाइट जाएगा कहाँ, इस मिरर के ऊपर। अब मिरर इस लाइट को क्या करेगा, रिफ्लेक्ट करेगा, और जो रिफ्लेक्ट किया हुआ लाइट है वो कहाँ आएगा, वो रेज आएँगे हमारी आँखों के अंदर। अब जब वहाँ से रिफ्लेक्ट होकर के हमारी आँखों पर आएँगे तब जाकर के हमको वो ऑब्जेक्ट दिखाई देगा, क्योंकि ये क्या है, ये ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट नहीं है, ये नॉन ल्यूमिनस है। ये खुद से अपना लाइट तो रिलीज मतलब खुद से लाइट इमिट नहीं करता है। ओके, अब देखिए ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है, अब इस ऑब्जेक्ट से दो पैरेलल लाइन यहाँ पर दिखाई गई है, क्योंकि एक इमेज बनाने के लिए एटलीस्ट दो लाइन की जरूरत होती है और फोकस को भी समझाने के लिए दो ही रेज की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो मिनिमम कितने रेज की जरूरत पड़ेगी, क्या यहाँ से इस पर जो लाइट रेज आएँगे वो केवल दो ही रेज होंगे जो ये रिफ्लेक्ट करेगा? नहीं, ऐसा नहीं है, बहुत सारे रेज आएँगे इसके ऊपर पड़ेंगे और ये उनको रिफ्लेक्ट करेगा। कांच पर भी बहुत सारे रेज पड़ेंगे, वहाँ से भी बहुत सारे रेज रिफ्लेक्ट होकर के हमारी आँखों पर पड़ेंगे और तब जाकर के हमको इसका इमेज दिखाई देगा। बट इमेज बनाने के लिए हमको बहुत सारे की क्या ज़रूरत है, ठीक है। हम केवल एक देख रहे हैं कि बनेगा कैसे, है ना। तो बनेगा कैसे, केवल हमको यहाँ पर मेथड देखना है कि इमेज कैसे बन रहा है, ये चीज़ हमको सीखना है और समझना है। इसके लिए हमको बहुत सारे रेज की जरूरत नहीं है, लेकिन कम से कम, कम से कम टू रेज होने चाहिए, ठीक है। दो रेज से ज़्यादा होता है, है ना, होता है तो दो से, टू रेज से ज़्यादा ही होता है, लेकिन एक रेज से आप इमेज बना नहीं सकते, तो कम से कम यानी मिनिमम आपको टू रेज चाहिए। अब ये ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट से देखिए ये प्रिंसिपल एक्सिस हो गया, ओके, ये सी और पी ये जो दिखाया जा रहा है ये क्या है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है। अब इस, इस जो हमारा मेरा मार्कर है, इस मार्कर से एक पैरेलल लाइन जा रही है, ये लाइन आपको दिखाई दे रहा है, ये पैरेलल लाइन मतलब पैरेलल रेज निकल रही है जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है। पैरेलल मतलब हम इसको किसको सामने रख करके हम बोल रहे हैं कि इसके पैरेलल है, है ना। तो हम प्रिंसिपल एक्सिस के रिस्पेक्ट में बता रहे हैं कि जो रेज आ रही है वो क्या है, पैरेलल है, ठीक है। ये प्रिंसिपल एक्सिस है और इसके पैरेलल में ये रेज है, ये रेज आ रही है, ठीक है। इस ऑब्जेक्ट से ये रेज आ रही है और आकर के इस मिरर से टकरा रही है, ठीक है। मिरर पर मतलब आकर के गिर रही है, यहाँ से रेज आ रही है और मिरर पर आकर के गिर रही है, ठीक है। तो जो रेज आती है, ठीक है, जो रेज यहाँ से निकलेगी मिरर पे जाकर के गिरेगी, उस रेज को हम क्या कहते हैं बच्चों, इंसिडेंट रेज, ठीक है। तो ये क्या है हमारा, ये इंसिडेंट रे है, है ना। एक इंसिडेंट रे ले लिया मैंने जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल में आ रही है और आकर के इस कांच पर यहाँ पर टकरा रही है, ठीक है। इस पॉइंट पर देखिए आकर के ये गिरी, ओके। अब ये रे आ रही है इसलिए मैंने इसमें एरो आने का लगाया है, एरो बताता है कि रे किस साइड में जा रही है। तो यहाँ पर ये एरो बता रहा है कि आपकी रे इधर की तरफ आ रही है। ओके, इतनी बात क्लियर हो गई। अब हमने क्या पढ़ा है, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन पढ़ा था हमने, उसमें हमने तीन दो लॉज पढ़े थे, हमने एक स्पेशल केस भी देखा था। अब आप जरा वहां से सोचिए कि उसमें हमने सेकंड क्या देखा था कि रेज जिस इंसिडेंट रे जिस एंगल से आती हैं वो रिफ्लेक्ट होने के बाद भी उसी एंगल से जाती हैं, ठीक है, उतना ही एंगल। यदि, अ, इंसिडेंट रे 30 डिग्री का एंगल बना करके गिर रही है मिरर पर, तो यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर के अगर ये सरफेस रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, ये उस रे को अगर रिफ्लेक्ट करता है तो 30 डिग्री के एंगल पर ही ये इसको रिफ्लेक्ट करेगा, ठीक है। तो मतलब एंगल आई एंगल are ये दोनों क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। ओके, ये हमने कहाँ पढ़ा, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में, ये हमारा सेकेंड पॉइंट है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से ये इंसिडेंट रे आया, यहाँ पर टकराया, ठीक है, टकराने के बाद ये यहाँ से रिफ्लेक्ट हो रहा है, कितने एंगल पर रिफ्लेक्ट हो रहा है, जितने एंगल पे ये आया होगा उतने ही एंगल पर रिफ्लेक्ट होगा। ओके, अब एंगल हम पता करें कैसे, है ना, कि कितना एंगल होगा। एंगल पता करने के लिए आपको यहाँ पर जैसे अब देखो मैं कह रही हूँ ना कि ये प्रिंसिपल एक्सिस है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल में ये लाइन आ रही है, ठीक है, तो एक दूसरी क्या उसके बिल्कुल पैरेलल में जा रही है, इसके लिए पहली लाइन होनी जरूरी है। तो ये फर्स्ट लाइन था तो हमने कंपेयर करके बता दिया कि अच्छा ये प्रिंसिपल एक्सिस है तो इसके पैरेलल में ही है ये इंसिडेंट रे। तो उसी तरीके से अब एंगल बताने के लिए, एंगल कैसे पता करेंगे, एंगल बताने के लिए क्या होना चाहिए हमारे पास, नॉर्मल होना चाहिए, ठीक है। नॉर्मल क्या होता है, एक लाइन होती है, परपेंडिकुलर लाइन होती है, मतलब 90 डिग्री के एंगल पर एक लाइन खींचेंगे और उस वो लाइन सिर्फ हम इसलिए ही बना रहे हैं ताकि हमको ये पता चल सके कि कितना एंगल पे आया। मतलब इसको लेकर के देखेंगे कि तुम इस लाइन के कितने उधर हो और कितने इधर हो, ठीक है, मतलब इस लाइन के कितना इधर एंगल बना है और कितना इधर बना है, ठीक है। इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, एक नॉर्मल खींचना पड़ेगा। अब देखिए नॉर्मल आप कहाँ से लेंगे, अब इस डायग्राम को अगर आपने फेयर बना लिया हो तो मैं इसको अब खराब करूंगी, ठीक है। अब देखो नॉर्मल हमारा कहाँ से होगा, सी से नॉर्मल मुझे लेना है, है ना। सी क्या है, पूरा ये जो मिरर हो, अ, मिरर होगा, जो ये पूरा स्फेरिकल मिरर है, ये जो मिरर है, जो एम और एन, ये जो हमने एपर्चर लिया है, ठीक है ना, तो ये कहाँ से, ये जो मिरर बनाया हमने कांच का टुकड़ा, ये लिया कहाँ से, तो पूरे स्फीयर से लिया है, ये पूरा बड़ा सा स्फीयर था वहां से लिया है। और सी क्या है, उस स्फीयर का ये क्या है, सेंटर है, ठीक है, उसका सेंटर है। तो हम यहीं से, इस सेंटर से ही क्या करेंगे, नॉर्मल भी इस सेंटर से ही लेंगे, ठीक है। तो हमें यहाँ पर अब देखो स्केल नहीं है, लेकिन अब ध्यान देना, नॉर्मल यहाँ से लिया, ओके, और नॉर्मल इस तरीके से इसके ऊपर खींचेंगे, ये सीधा लाइन नहीं बन पाया है, मैं अगर इस स्केल का इस्तेमाल करूंगी तो ये लाइन बिल्कुल सीधी जाएगी। अब देखो मैंने यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से ये ले लिया नॉर्मल, ओके। देखिए ये मैंने इस पर ये ले लिया है नॉर्मल, चलो आप समझ जाओ, ये नॉर्मल ले लिया मैंने, ठीक है। अब ये जो नॉर्मल है ना, ये 90 डिग्री का है, आप कैसे समझेंगे? ये देखिए, ये जो स्फीयर है ना, जो मिरर है, इस मिरर से, इस मिरर को टर्न करो, है ना, टर्न करके देखो तो ये इस पॉइंट पर, इस एक पॉइंट पर ये 90 डिग्री का एंगल ही बना रहा है, ठीक है। यहाँ से ये बिल्कुल इसके सीधे है, 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हर एक पॉइंट पर, क्योंकि हर एक पॉइंट के बाद तो डायरेक्शन चेंज होगा, लेकिन यहाँ इस पॉइंट पर ये क्या है, 90 डिग्री का एंगल बना रहा है। तो जब ये 90 डिग्री का एंगल बना रहा है तो ये हो गया हमारा नॉर्मल, ओके। मैंने ये ले लिया कि ये मेरा नॉर्मल है। अब इस नॉर्मल से इंसिडेंट रे जो है, इस नॉर्मल से कितनी दूर है, तो यहाँ पर एक एंगल होगा, ठीक है ना, एंगल ऑफ इंसिडेंस, ओके। अब इस नॉर्मल से हम देखेंगे कि जब ये यहाँ से इस कांच पे टकराएगा तो यहाँ से ये रिफ्लेक्ट भी तो होगा, कांच इसको अपने पास तो रखेगा नहीं, क्योंकि ये क्या, क्या है, इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, ठीक है। तो इसको ये वापस भेजेगा, तो कांच ने इसको वापस भेजा, ठीक है ना, इस मिरर ने इसको रिफ्लेक्ट कर दिया, वापस भेजा, ये यहाँ से वापस गया, कितने एंगल पे गया, जितने एंगल पे ये वापस जा रहा है वो क्या होगा, वो होगा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, ठीक है। और जब हमने यहाँ पे बीच में नॉर्मल खींचा तभी हमको पता पड़ा कि यहाँ पर भी, मतलब मैंने आपको बताया था ना कि इंसान जो है वो लॉज को तोड़ते हैं, लेकिन जो रेज हैं ये लॉज को कभी भी ब्रेक नहीं करते, इनका जो नियम है अपने नियम को ये फॉलो करते हैं। तो नियम इनका ये चीज़ है, ये नियम कह रहा है इनका कि जिस एंगल से हम आएंगे उसी एंगल से ही होकर के जाएंगे। तो इंसिडेंट रे जिस एंगल से आया उसी एंगल से होकर के गया, लेकिन ये चीज़ हमको, हमको भी तो श्योरिटी होनी चाहिए ना कि क्या तुम जो कह रहे हो ये बात सही कह रहे हो। तो ये पता करने के लिए हमने बीच में एक नॉर्मल खींच लिया। नॉर्मल क्या होता है, एक परपेंडिकुलर लाइन होता है जो कि 90 डिग्री के एंगल पर होता है, और हमने इस मिरर के ऊपर 90 डिग्री का एक लाइन खींचा। अब इस लाइन को खींचने से पता पड़ा कि इस लाइन की कितनी दूरी पर ये था, कितना एंगल बना रहा था इंसिडेंट, और इस लाइन से इधर कितना बना रहा है ये रिफ्लेक्टेड एंगल, है ना। तो रिफ्लेक्टेड एंगल कितना बन रहा है और एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना बन रहा है। तो हमने देखा कि दोनों की वैल्यू क्या है यहाँ पर इक्वल है, यानी कि ये अपने लॉज में बिल्कुल पक्के हैं, हम समझ गए कि हाँ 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 आप बिल्कुल ठीक हो, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये लाइट, ये रेज क्या है, ये रिफ्लेक्ट हो गई। तो ये यहाँ से आई, यहाँ से टकराई और वापस गई, लेकिन जाते जाते इसने क्या किया कि ये जो प्रिंसिपल एक्सिस है ना, इस प्रिंसिपल एक्सिस को बिना कट किए, बिना टच किए तो निकल नहीं सकती। तो यहाँ से जब ये जाएगी तो इस प्रिंसिपल एक्सिस को इस पॉइंट पर कट करके और देखिए ये रिफ्लेक्ट, ये निकल गई, ठीक है। तो एक रे की कहानी तो हो गई। अब हम कहानी कहेंगे कि इसकी दूसरी वाली रे की, दूसरी भी पैरेलल रे हमने ले लिया, क्योंकि मैंने आपको बताया इमेज बनाने के लिए दो रे चाहिए। अब दूसरी जब मैंने रे लिया तो उस रे को मैंने इधर से लिया है, देखिए ये इंसिडेंट रे है ना, यहाँ पर आकर के टकरा रही है, टकराने के बाद यहाँ से रिफ्लेक्ट हो रही है, वापस जा रही है, एरो इधर की तरफ लगा हुआ है मतलब कि वापस जा रही है। यहाँ पर भी जो एंगल होगा, जब यहाँ से हम लाइन खींचेंगे, जब नॉर्मल खींचते हैं हम, तो पता पड़ता है कि ये एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन दोनों ही क्या होता है, यहाँ पर भी इक्वल है, ठीक है। यहाँ पर भी इन्होंने इस चीज़ को प्रूफ किया है ना कि हम एकदम सेम अपना रूल कभी नहीं तोड़ते, तो यहाँ पर भी इन्होंने अपने रूल को ब्रेक किया नहीं और यहाँ से ये वापस चले गए। लेकिन ये वाली जो सेकंड वाली जो रे है ना, उसकी कहानी में भी यही है कि जब ये वापस जाएगी तो जाते जाते इस प्रिंसिपल एक्सिस से बिना मिले तो जा नहीं सकती, तो इस प्रिंसिपल एक्सिस को यहाँ से ये भी कट करके जाती है, यानी कि इसी पॉइंट पर इसने प्रिंसिपल एक्सिस को इसने भी क्या किया, वहाँ पर कट किया, ठीक है, यानी कि प्रिंसिपल एक्सिस से मुलाकात किया, ओ हेलो, है ना, और मिल करके और निकल गई, ओके। तो ये दोनों ही पैरेलल रे, हमने क्या देखा कि दोनों ही पैरेलल रे, ठीक है, जो इंसिडेंट रे हैं जब ये मिरर पे पड़ते हैं तो प्रिंसिपल एक्सिस को एक जगह पर मीट करते हैं, एक जगह पर कट करके और वहाँ से इंटरसेप्ट करके निकल रहे हैं। जिस पॉइंट पर ये दोनों एक दूसरे को टच करके निकले, ठीक है ना, जिस पॉइंट से ये वाला निकला प्रिंसिपल एक्सिस को, जिस पॉइंट पर इसने यहाँ पर मुलाकात किया और ये भी निकलते हुए जिस पॉइंट पर मुलाकात किया, इस पॉइंट को ही बोला जाता है फोकस, ठीक है। तो फोकस पहले से तो था नहीं, रे के आने के बाद फोकस बना है, तो पहले से जो चीज़ नहीं था, है ना, फिक्सिंग नहीं थी, यहाँ पर पहले से मैच फिक्सिंग नहीं है, तो पहले से तो फिक्स था नहीं। जब ये फिक्स नहीं था तो हम कैसे कह सकते हैं कि ये इसी का कंपोनेंट है, है ना। तो ये मिरर का कंपोनेंट नहीं है, जैसे हमने पढ़ा था ना कि इंपॉर्टेंट टर्म्स है ना, important terms related to the mirror, उसमें हमने पढ़ा था। तो टर्म्स में तो हम कह सकते हैं कि हाँ फोकस उसका एक टर्म ये भी आएगा, लेकिन ये इसका कंपोनेंट नहीं है, बल्कि कंपोनेंट ये है नहीं, बल्कि इसको हमको ऑब्टेन करना पड़ता है। जब लाइट आएगी वो जहाँ से जा रही है, आप वेट करिए कि लाइट रिफ्लेक्ट होने के बाद कहाँ से जाएगी, जहाँ से रिफ्लेक्ट होने के बाद जाएगी, जहाँ से प्रिंसिपल एक्सिस से वो मुलाकात करेगी, उसी पॉइंट को हम बोलेंगे कि अब ये रहा फोकस, अब आया है फोकस, पहले नहीं था, अब आया ये फोकस, ओके। तो फोकस को हमने प्राप्त किया है, ऑब्टेन किया है, ओके। तो ये हो गया फोकस, क्लियर, समझ में आ गया। और फोकस को हम कैपिटल एफ से दिखाते हैं बच्चों। अब देखिए फोकस से लेकर के और पोल तक का जो डिस्टेंस होता है इसको हम बोलते हैं focal length, ठीक है। Focal length, focal length क्या होता है? पोल से लेके और फोकस या फोकस से लेके पोल तक का जो डिस्टेंस है इसी को हम बोलते हैं focal length. It is a distance between pole and principal focus, ठीक है। अब इसको principal focus क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि फोकस को आपने प्राप्त कहाँ किया है? प्राप्त किया है हमने प्रिंसिपल एक्सिस पर, ठीक है। तो वहाँ पर मुलाकात हुई है ना, तो प्रिंसिपल एक्सिस का भी तो नाम आना चाहिए ना। तो जिस पॉइंट पर ये रे रिफ्लेक्टेड रे प्रिंसिपल एक्सिस से मिलते हैं वहाँ पर फोकस बनता है, तो इसलिए प्रिंसिपल एक्सिस पर ही फोकस बन रहा है, तो यहाँ पर इसको principal focus भी कहा जाता है। Principal focus of the mirror it is represented by, अब देखिए focal length, focus को तो हम बोलेंगे एफ से, ठीक है, फोकस या इसी को principal focus कहते हैं, इसको हम बोलेंगे एफ, ठीक है। लेकिन यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस होता है इसको हम बोलते हैं स्मॉल एफ, ठीक है। यहाँ से लेकर और यहाँ तक का ये जो डिस्टेंस आएगा इसको स्मॉल एफ से दिखाएँगे और ये क्या होगा हमारा focal length. ओके क्लियर। तो बच्चों ये हो गया। अब देखिए फॉर द कॉन्वेक्स मिरर, अब ये तो बात हो गई सारी कॉन्केव मिरर की, सारी चीज़ें क्लियर हो गई। अब हम आते हैं कॉन्वेक्स मिरर में। अगर हम कॉन्वेक्स मिरर की बात करें तो देखिए यहाँ पर भी सेम वही चल रहा है स्टोरी। हमने ये मिरर ले लिया, मिरर लेने के बाद मतलब हमने पहले ग्लास लिया, ग्लास के बाद हमने इस पर पेंट किया और इसको मिरर बना दिया, लेकिन हमने इस बार अंदर के साइड में पेंट किया है। इसमें हमने क्या किया था, बाहर के साइड में पेंट किया था, तो इसमें हमने अंदर के साइड में पेंट किया है। तो अंदर तो अब हो गया भाई, अंदर तो पॉलिश कर दिया तो अंदर वाला तो ब्लॉक हो गया। अब इसमें रिफ्लेक्टिंग सरफेस कहाँ है, बाहर के साइड में है, तो ये बन गया हमारा कॉन्वेक्स मिरर। ओके, अब जो हमको ऑब्जेक्ट रखना है क्या इधर रखेंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। अब हम कांच के पीछे क्यों जाकर के खड़े होंगे, जिधर पॉलिश किया हुआ है इधर रखने से क्या फ़ायदा, हमको तो इमेज बनाना है ना, तो इस दर्पण के हमको क्या करना पड़ेगा, आगे खड़ा होना पड़ेगा, ठीक है। तो ये इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, तो यहाँ खड़े होंगे और देखेंगे कि कैसे इसका इमेज बन रहा है। अब देखो सेम वही स्टोरी, अब इस मार्कर का इमेज बनाना है तो मार्कर से एक पैरेलल रे चला, ठीक है, यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर के गया और जाएगा रिफ्लेक्ट होकर के, आप बिल्कुल वही बीच में एक नॉर्मल आप कीजिए, है ना, सी से सेंट्रल से एक नॉर्मल खींचे तो आपको पता पड़ेगा कि किस एंगल से ये होकर के गया है, ठीक है। यहाँ पर भी ये, अ, एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होगा, दोनों इक्वल होगा, ठीक है। अब इस तरीके से मैंने दूसरा रे ले लिया पैरेलल, उसको यहाँ से मैंने खींचा और ये यहाँ से रिफ्लेक्ट हो गया, मतलब रे आ रहा है। ये पहली रे की कहानी है कि पहली रे यहाँ, ये फर्स्ट वाली रे जो है वो इंसिडेंट रे यहाँ तक आई, यहाँ से होकर के रिफ्लेक्ट हो गई। दूसरी वाली इंसिडेंट रे यहाँ पर आई और यहाँ से आकर के रिफ्लेक्ट हो गई। ओके, कहानी ये है। लेकिन इस कहानी में अब हमको ये एक बात समझ में नहीं आया कि भाई दोनों ही रे जाते जाते यहाँ पर दोनों ही रे जा रहे थे तो प्रिंसिपल एक्सिस से मिलके जा रहे थे ना, तो यहाँ पर ये दोनों ही प्रिंसिपल एक्सिस से इनको कोई दुश्मनी है क्या, है ना, मिलके तो गए नहीं ये, तो प्रिंसिपल एक्सिस से जब ये मिले नहीं, है ना, तो अब हमको ये, ये मुलाकात अपने कल्पना में करवानी है, ठीक है। आँख बंद करिए, सो जाइए और कल्पना में जस्ट इमेजिन करिए कि अगर ये लाइन इधर से इसको अब मैं अगर पीछे करूँ, ठीक है, लेकिन क्या ये रियल में ऐसा हो रहा है? हो नहीं रहा है, है ना। आपको समझाने के लिए कि इसका focus point कहाँ होगा, ठीक है, इसका फोकस या principal focus कहाँ होगा, ये बात समझाने के लिए, क्योंकि अब देखो यहाँ तो ऐसा लग नहीं रहा है कि कहीं भी ये दोनों मिलेंगे, मतलब ये क्या होते जा रहे हैं, डाइवर्ज होते जा रहे हैं, फैलते जा रहे हैं, फैलते जा रहे हैं, फैलते जा रहे हैं ना, ये तो क्या हो रहा है, डाइवर्ज हो रहा है, मतलब यहाँ से अब इनकी दूरियाँ तो और ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं, तो ये इधर की तरफ बढ़ते बढ़ते न जाने कहाँ चला जाएगा। ये देखिए दोनों के बीच का डिस्टेंस बढ़ता रहेगा। तो हम क्या करेंगे, जस्ट इमेजिन करेंगे कि अगर इसको पीछे ले जाया जाए और इसको भी पीछे ले जाया जाए, इसलिए यहाँ पर पूरे लाइन का इस्तेमाल नहीं किया गया है, बल्कि इस तरीके से डॉटेड लाइन का इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। तो पीछे अगर ले जाते हैं तब हम देखते हैं कि हमारी कल्पना में, हमारे मन में, मतलब हमारे मेडुला ऑब्लंगेटा के अंदर हमने देखा कि यहाँ पर ये कहीं ना कहीं ये दोनों ही यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। लेकिन ये मुलाकात दर्पण के जिधर हमने पॉलिश किया है ना उधर हो रहा है, तो यहाँ मिलेंगे तो ये इसका क्या कहलाएगा, फोकस कहलाएगा, ओके। मतलब कॉन्वेक्स मिरर में फोकस कहाँ होता है, इस मिरर के पॉलिश वाला जो है, मतलब बैक साइड में है ना, ये तो इसका फ्रंट है, बैक साइड में फोकस होता है, पीछे के साइड में ये फोकस होता है, ठीक है। तो ये इसका हो गया फोकस, और प्रिंसिपल एक्सिस पर ही मिला है हमको, लेकिन सपने में मिला है, हमने जस्ट इमेजिन किया है, तो ये principal focus कहलाएगा, ठीक है। और ये principal focus हो गया यहाँ से लेकर के और यहाँ तक का जो डिस्टेंस होगा वो क्या हो जाएगा हमारा focal length. Focal length के बारे में एक और बात है कि जो focal length होता है ना, ये जब आप देखेंगे, इसको जब आप स्केल से बना करके देखेंगे तो जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ठीक है, यानी कि इस मिरर का ये जो सेंटर होगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये ये यहाँ से लेके यहाँ तक अगर ये मान लो कि टेन सेंटीमीटर है तो फोकस जो है ना ये यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस जो है ये फाइव सेंटीमीटर होगा, ठीक है। मतलब यहाँ से फाइव तो ये हो गया और फाइव ये हो गया, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक का जो जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है उसका आधा। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, कैपिटल आर से। तो उसमें अगर हमने डिवाइड कर दिया टू, तब जाकर के हमको क्या मिल जाएगा, ये focal length, ठीक है। तो focal length क्या होता है, रेडियस ऑफ कर्वेचर का हाफ होता है, ओके। अब इधर का अगर फोकस हम देखें तो कहाँ बन रहा है, इधर का फोकस इस साइड में बन रहा है। अब साइड देखो, ठीक है, मैंने साइड देखने के लिए एक ये प्लस बना लिया, इस प्लस में इस साइड में इधर की तरफ फोकस बना है किसका, कॉन्केव मिरर का। कॉन्केव मिरर का फोकस यहाँ है, इधर है। तो इधर जो होता है ये वाली जो लाइन होती है ना बच्चों, ये नेगेटिव होती है, ठीक है, नेगेटिव, ये मतलब हम कुछ भी यहाँ पर रखते हैं अगर वैल्यू तो वो नेगेटिव में रहता है, ओके। अब देखो इसमें आपका जो फोकस है वो किस साइड में है, लाइन अगर इसको मैं इसको इस तरीके से लाइन खींच करके अगर दिखाऊं तो इस लाइन पर आ रहा है इसका फोकस, मतलब कि यहाँ आ रहा है, ठीक है। और इसमें देखिए अगर मैं ऐसे लाइन खींच देती हूँ तो इसका फोकस इधर आ रहा है, मतलब यहाँ आ रहा है, ठीक है। तो इसका फोकस इधर है, इसका फोकस इधर है, मतलब इसका जो फोकस होगा वो क्या होगा, ये फोकस नेगेटिव में होगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, ये है हमारा कॉन्केव मिरर। कॉन्केव मिरर में को अगर मैं देखती हूँ कॉन्केव मिरर, तो इसका फोकस की वैल्यू जो भी आएगी वो ऑलवेज नेगेटिव में आएगी, हमेशा ये नेगेटिव में रहेगी। और इसमें इसमें क्या होगा, पॉजिटिव में, क्योंकि ये इस लाइन पे बन रहा है तो इस लाइन पे बनेगा, इसलिए ये क्या होगा, पॉजिटिव में होगा। लेकिन आप कहेंगे अगर कि मैं इस मिरर को अगर उलट दूँ तो, ठीक है ना, मतलब ऐसे रखने के बजाय मैं इस मिरर को इधर को रख दिया, ठीक है, और अंदर के साइड में मैंने पॉलिश कर दिया तो है ना, इस तरीके से अगर रख दिया तो कहाँ बनेगा इसका फोकस? फोकस तो बच्चों फिर कहाँ बनेगा, फिर तो आपके देखो पॉलिश वाले साइड में यानी कि इधर बनेगा। लेकिन बात यहाँ पर ये है कि आपको ऑब्जेक्ट पूछा ये जा रहा है, आप ये कहेंगे कि फिर तो लाइन चेंज कर लिया इसने, ये नेगेटिव में आ गया, नहीं है ना। हमको एक चीज़ को मतलब एक ही शर्त के अकॉर्डिंग हमको दोनों में ही बताना है। तो हमने मिरर सामने रखा है, एक साइड में कॉन्केव मिरर रखा है, एक साइड में हमने कॉन्वेक्स मिरर रखा है और दोनों के सामने खड़े हैं, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि मैं ना मिरर को घुमा दूं, एक बार उधर से खड़ी हो गई, एक बार घुमा दूं इधर से खड़ी हो गई, ऐसा नहीं करना है। मुझे जब भी ऑब्जेक्ट रखना है, अगर यहाँ पर मैंने मार्कर को इस इधर की लाइन पर रखा है तो इस मिरर में भी मैं मार्कर को इसी लाइन पर रखूंगी और तब दोनों में मैं कंपेयर कर पाऊंगी कि किसका फोकस किधर की तरफ मिल रहा है। तो आपको मिरर को टर्न नहीं करना है, घुमाना। इस तरीके से बच्चों मैंने आपको क्या बताया कि ऑब्जेक्ट तो हमेशा अगर आप इस वाली लाइन पे ऑब्जेक्ट रख रहे हैं, है ना, तो दूसरे वाले के साथ भी आपको यही करना है कि ऑब्जेक्ट को इधर रखना है और मिरर के सामने इस तरीके से खड़े होना है। आपको मिरर को नहीं घुमाना है, ठीक है, आपको भी उधर नहीं जाना है, इधर ही खड़े रहेंगे और तब देखेंगे कि कॉन्केव मिरर में फोकस कहाँ बना और कॉन्वेक्स मिरर में फोकस कहाँ बना, ठीक है। तो हमने देखा कि कॉन्केव मिरर में फोकस नेगेटिव वाले, कॉन्केव मिरर, हाँ कॉन्केव मिरर में नेगेटिव वाली लाइन पे फोकस बन रहा है और कॉन्वेक्स वाले में क्या बन रहा है, ये पॉजिटिव वाले लाइन पर, ठीक है, पॉजिटिव वाले लाइन पर फोकस बन रहा है, ठीक है। ये सारे पॉइंट हो गए बच्चों, I hope कि आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब हम पढ़ते हैं इसका डेफिनेशन। दिया है principal focus is a point, ठीक है ना। यहाँ से देखिए principal focus क्या होता है, पहले मैंने आपको बता दिया कि principal focus इसको क्यों कहते हैं, क्योंकि हम एक प्रिंसिपल एक्सिस ले रहे हैं और इस पर ही हमको फोकस प्राप्त कर रहे हैं, इसलिए इसको principal focus भी कहा जाता है। ये एक पॉइंट होता है, है ना, ये एक पॉइंट होता है, मतलब इसी पर एक पॉइंट होगा, ये ये क्या होगा, एक पॉइंट होता है ऑन the principal axis. कहाँ होगा, प्रिंसिपल एक्सिस पर होगा, ऑफ the mirror, है ना, मिरर के और प्रिंसिपल एक्सिस, तो मिरर तो बनाना पड़ेगा। तो अब इसके सामने यहाँ पर बना दिया हमने मिरर, ठीक है, ये अब हमने ले लिया मिरर। ओके, मिरर बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले तो कांच लिया है जो कि ट्रांसपेरेंट है, इस कांच को क्या करना पड़ेगा, ओपेक करना पड़ेगा। चलो इसको बाहर में इसकी पॉलिश कर दिया। पॉलिश करने के लिए पहले हम क्या करते हैं, पहले हम एजी या एल्युमिनियम का पॉलिश करते हैं, ठीक है, इसको सिल्वरिंग बोला जाता है। और उसके बाद हम क्या करते हैं, रेड लेड ऑक्साइड, ठीक है, रेड लेड ऑक्साइड का पॉलिश करेंगे। तो इस तरीके से हमने कर दिया ये पॉलिश। अब ये तैयार हो गया हमारा मिरर, ऐसा मिरर जिसमें कि बाहर अंदर का सरफेस तो रिफ्लेक्टिंग है और बाहर में ये जो है बाहर में हमने पॉलिश किया है, ठीक है, तो लाइट का रिफ्लेक्शन यहाँ से होने वाला है। आगे देखिए, such that the rays incident on the mirror parallel to the principal axis, ठीक है, जो रेज आ रहा है मतलब इंसिडेंट रे जो आएगा वो मिरर के क्या आएगा, पैरेलल आएगा, ठीक है, किसके पैरेलल है ना, पैरेलल भी किसके पैरेलल, तो कंपेयर करने के लिए क्या हमने ले लिया है, प्रिंसिपल एक्सिस। तो इस प्रिंसिपल एक्सिस के जो रे आएगा, ये रे कहाँ से आ रहा है? ऑब्जेक्ट से आ रहा है, जिसका इमेज आपको इस मिरर पर बनाना है, ठीक है। मतलब मैंने मार्कर का अगर इमेज बनाया है तो मार्कर से ये आ रहा है, और मार्कर के पास क्या खुद का लाइट था? खुद का लाइट नहीं था, तो फिर मार्कर लाइट कैसे दे सकता है? क्योंकि इसके ऊपर भी लाइट आ रही है कहीं से। कहाँ से आ रही है? ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट से। जिसके पास खुद का लाइट है उसने उधार का लाइट दिया किसको? मार्कर को, और मार्कर ने बोला कि उधार नहीं चाहिए, इसने उस लाइट को रिफ्लेक्ट कर दिया, ठीक है। वो लाइट जो है वो रेज इस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल में आ रही है और कहाँ आकर के टकरा रही है? दर्पण पर, ठीक है ना, मिरर पर आकर के टकरा रही है। आफ्टर रिफ्लेक्शन मीट, अब आफ्टर रिफ्लेक्शन यानी कि रिफ्लेक्ट होने के बाद ये लाइट रेज जो है ये यहाँ से रिफ्लेक्ट होने के बाद एक पॉइंट पर मीट होती है, ठीक है, एक पॉइंट पर। आप देख रहे हैं कि यहाँ से रिफ्लेक्ट होने के बाद अब अब वहाँ पे मैंने स्केल से बना है, एक पॉइंट पर क्या करती है ये यहाँ से प्रिंसिपल एक्सिस से मिलते हुए जाती है, ठीक है। तो this point है, meet at a point at at this point, ठीक है, जिस पॉइंट पर ये मिल रही है, reflection meet at this point, ठीक है, रिफ्लेक्टेड रे जो है एक पॉइंट पर मीट करेगी। In case of concave mirror, concave mirror में तो वास्तव में ये मिल रही है, वास्तव में ये काट रही है, कल्पना में नहीं हो रहा है, ये रियल में हो रहा है, ठीक है। या appear to emerge from this point. अब ये वाली जो लाइन लिखी गई है ना, ये लिखी गई है कॉन्वेक्स मिरर के लिए कि कॉन्वेक्स मिरर में ये काटेगी नहीं है ना, ये इससे मिलते हुए जा नहीं रही है, लेकिन हमको ऐसा प्रतीत होगा, हमको ऐसा लगेगा, मतलब ये जस्ट इमेजिन होगा कि रेज जो है वो मिल करके जा रही है। किधर, कैसे हम मिलाएंगे उसको, मैंने आपको बताया कि हमको मिरर के पॉलिश्ड वाले सरफेस की तरफ अगर ये इसको हम लेके जाते हैं और रियल नहीं उसको डॉटेड लाइन से हम दिखाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से मिल करके जाती है, जहाँ से ये मिल करके जाएगी यही पॉइंट क्या कहलाएगा, फोकस कहलाएगा, एफ कहलाएगा। और ये कि इसकी डिस्टेंस कितनी होगी जी, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो डिस्टेंस होगा उससे इतना डिस्टेंस हम ले लेंगे, तो ये यहाँ पर हमारा क्या है, सी है, ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया, ये फोकस हो गया, और ये क्या हो गया, ये हो गया पोल, ओके। और ये एम और एन है ना, ये हो गया एम और ये एन, ये क्या है, अपर्चर ऑफ मिरर, जितना हमने इस्तेमाल किया है जो पोर्शन, ठीक है। उसके बाद यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस होगा इसको हम बोलेंगे focal length, और इसको हम स्मॉल एफ से रिप्रेजेंट करेंगे। और ये एफ जो होगा, स्मॉल एफ, स्मॉल एफ जो होगा वो इस पूरे डिस्टेंस का आधा होगा, और पूरे डिस्टेंस को हम किससे करते हैं, कैपिटल, सॉरी इसको हम आर से करते हैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो आर के रेडियस ऑफ कर्वेचर जो आर है उसके अपॉन में हम टू कर देते हैं, तो हमको क्या मिल जाएगा, हमको मिल जाएगा स्मॉल एफ यानी कि focal length. Okay clear. अब यहाँ पर बच्चों एक पॉइंट यहाँ पे रह गया है कि ये जो हमारा बनता है फोकस, ठीक है, यानी कि कॉन्वेक्स मिरर में जो हमारा फोकस बन रहा है ना, इसको हम बोलते हैं virtual focal point, ठीक है, या virtual focal point आप बोलिए, वर्चुअल principal focus बोलिए या virtual focus केवल बोलिए, ठीक है, क्योंकि ये वर्चुअल है। वर्चुअल का मतलब होता है हिंदी में आभासी, आपने आभास किया है, कल्पना किया है कि अच्छा ऐसे हो सकता है, मैंने बताया ना, जस्ट इमेजिन किया है आंख बंद करके, तो ये फोकस वास्तव में नहीं बन रहा है, आपने इमेज को बनाने के लिए कि इमेज कैसे बना होगा समझाने के लिए आपने बनाया है कि ऐसे है ना, ये इसका focus point होगा। ओके, तो ये इस, इस फोकस को हम बोलेंगे virtual focus, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हो रहा है, वाकई दिख रहा है कि नहीं लाइट रेज जो है यहाँ से ये प्रिंसिपल एक्सिस से मीट करते हुए यहाँ से निकली है, ठीक है, तो इसको हम बोलेंगे real focal point, ये real focal point है और ये क्या है, virtual focal point. देखिए अब यहाँ पर rays parallel to the principal axis con-, converge है ना, ये कन्वर्ज हो रही है। कन्वर्ज का मतलब एक जगह मिल रही है, आ रही है, ठीक है, यहाँ यहाँ से होते हुए अगर ये इस दो लाइन को, ठीक है, अगर मैं ऐसे लाऊंगी तो ये क्या होगा, आते आते कहीं ना कहीं तो मिल जाएगा, तो ये क्या हो रहा है, कन्वर्ज हो रहा है, तो कन्वर्ज होगी एट अ पॉइंट, इसको हम बोलेंगे real focal point. यहाँ डाइवर्ज हो रहा है, ठीक है, देखिए डाइवर्ज, डाइवर्ज का मतलब दूर होना, दोनों रेखा नज़दीक नहीं होना, दूर होना, ठीक है। अब यहाँ से रे चली और यूं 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 यूं, ठीक है, अब मतलब दो ट्रेन चल तो रही है लेकिन फिर पटरियाँ आगे ऐसे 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 होगी, दोनों ट्रेन के बीच में डिस्टेंस बढ़ गया, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, डाइवर्ज होना। तो यहाँ पर डाइवर्ज हो रही है और यहाँ पर रे कन्वर्ज हो रही है। ओके, तो ये बच्चों आज हमने क्या पढ़ा, फोकस, ठीक है, focus point ये हमारा डन हो गया। नेक्स्ट इमेज कैसे बनाएंगे हम, दोनों के कॉनकेव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर में इमेज कैसे बनता है, इन दोनों के कुछ रूल्स देखेंगे और नियम जानने के बाद कि इन नियमों के तहत ही हमको इमेज बनाना है, तो रूल्स जानने के बाद नेक्स्ट हमारा सीधे अब हम इमेज पर आ जाएंगे। ओके बच्चों, तो अभी के लिए इतना ही, स्टडी करते रहिए। Okay, have nice day.